नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे Balrampur Chini Mills के बारे में, क्या आपको इस शेयर में निवेश करना है या नहीं, हम आपके लिए गाइस बिल्कुल क्लियर कर देंगे। सो गाइज, हमने आपको खुद इस शेयर में एक बाइंग कॉल दी थी जब इसका प्राइस तकरीबन चार सौ बीस रुपये का था और उसके बाद इसने अपने पाँच सौ के टारगेट्स को अचीव किया था गाइज। और हमने आपको कहा था अगर आप इस शेयर में short term point of view से बैठे तो आप इस शेयर में प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं गाइज, क्योंकि हमने आपको कहा था कि अपर लेवल से इसमें हमें एक अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है गाइज। सो गाइज, उसके बाद हमें इस शेयर में एक अच्छी खासी सेलिंग देखने को मिली और उसके बाद हमें इसमें एक कंसोलिडेशन फेज देखने को मिला गाइज। सो गाइज, हमने आपको पहले भी कहा था कि शुगर stocks में इसलिए तेज़ी बनी हुई है क्योंकि उस टाइम आपको पता है क्रूड ऑयल के प्राइस अपने ऑल टाइम हाई पे पहुंच चुके थे, जिसकी वजह से जो ब्राज़ीलियन शुगर इंडस्ट्री थी गाइज वो इथेनॉल फ्यूल बना रही थी शुगर से, जिससे वो अपने जो शुगर एक्सपोर्ट है वो कम करेगी, जिससे डायरेक्ट फ़ायदा हमारे इंडियन शुगर stocks को होना था गाइज और शुगर इंडस्ट्रीज़ को होना था गाइज, जिसकी वजह से हमें शुगर stocks में एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी गाइज। और उसके बाद आपको पता है गाइज क्रूड ऑयल के प्राइस में हमें गिरावट देखने को मिली, जिससे ब्राज़ील ने अपने इथेनॉल प्रोडक्शन कम किया और एक्सपोर्ट शुगर की बढ़ा दी। सो फिर से हमें शुगर में एक सेलिंग फेज देखने को मिला और शुगर स्टॉक में हमें एक कंसोलिडेशन फेज देखने को मिला गाइज। सो गाइज, अभी भी हम हमें शुगर stocks में ऐसा एक मोमेंटम देखने को मिलेगा, उतना अच्छा हमें रैली देखने को नहीं मिलेगी गाइज जैसे हमें पहले देखने को मिली थी गाइज। लेकिन हम आपको यही सलाह देंगे गाइज, Balrampur Chini Mills फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, आप इस स्टॉक पे बेफिक्र होकर निवेश कर सकते हैं long term point of view से, क्योंकि आने वाले टाइम में इथेनॉल फ्यूल की डिमांड बहुत बढ़ेगी, जिससे डायरेक्ट फ़ायदा शुगर stocks को होगा गाइज। सो गाइज, हमारी आपको यही राय रहेगी, अगर आपने किसी शेयर पे long term point of view में पोजीशंस बना के बैठने, तीन चार साल का व्यू लेके बैठना है, तो आप Balrampur Chini Mills में बैठ सकते हैं गाइज। आने वाले टाइम में हमें इसमें हज़ार के टारगेट देखने को मिल सकते हैं गाइज, क्योंकि आने वाले टाइम में इथेनॉल की डिमांड बहुत बढ़ेगी, जिससे Balrampur Chini Mills जैसे शेयरों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा गाइज। सो गाइज, हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। Thank you guys.